हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में बीपीएससी 67वीं Khan Sir का सेट सेवन शुरू करेंगे। सेट सिक्स तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। इससे पहले चैनल पर Dr Rajnish Kumar सर के द्वारा बीपीएससी 67वीं के लिए एक Practice Set निकाला गया था, वो हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसमें टोटल पंद्रह Practice Set आपको मिल जाएगा। तो चलिए सेट सेवन को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण अपने साथियों के साथ कहाँ की जेल की दीवार लांघकर भागने में सफल हुए थे? Hazaribagh. Option B right answer हो जाएगा हजारीबाग। वर्ष 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कई कांग्रेसी नेताओं के साथ जेपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया। उनको झारखंड के हजारीबाग जेल तत्कालीन बिहार में ले जाया गया था। जेपी कारागार के दीवारों को लांघकर ना खुद भागे थे बल्कि अपने साथ अन्य आंदोलनकारियों को भी साथ ले गए थे। इस घटनाक्रम ने हजारीबाग सेंट्रल जेल को पूरे राष्ट्र में न सिर्फ चर्चित कर दिया था बल्कि अंग्रेजों को हिलाकर भी रख दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सीवान थाने पर राष्ट्रीय झंडा लहराने के प्रयास में कौन पुलिस की गोलियों का शिकार हुआ था? फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव। ऑप्शन ए हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव की मृत्यु सिवान थाने पर झंडा फहराने के दौरान हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसे अपराधी जिला घोषित किया गया था? सारण को। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा सारण। स्वतंत्र भारत के अधीन बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन था? जय रामदास दौलत राम। ऑप्शन डी हो जाएगा। दौलत राम ने असहयोग आंदोलन में भाग लिया। अहिंसक सविनय अवज्ञा के माध्यम से ब्रिटिश शासन के खिलाफ आंदोलन किया। दौलत राम सिंह कांग्रेस के सबसे अग्रणी नेताओं में से एक थे। वह वह स्वतंत्र भारत के अधीन बिहार का प्रथम राज्यपाल भी बने थे। अस्सी स्तंभों वाले मौर्यकालीन सभागार या राजमहल का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? कुम्हरार से। हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? प्रोटीन के संश्लेषण के लिए। ए सिक्सटी एट ने विश्व भर के वैज्ञानिकों की चिंता बढ़ाई थी। यह क्या है? यह जो है एक हिमखंड है। ऑप्शन बी हो जाएगा हिमखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्राप्त अशोक स्तंभ के शीर्ष पर सांड निर्मित है? Rampurva. Option D right answer हो जाएगा। रामपुरवा में दो अशोककालीन स्तंभ मिले हैं। एक स्तंभ के शीर्ष पर सांड जबकि दूसरे पर शेर निर्मित है। रामपुरवा से प्राप्त सांड शीर्ष स्तंभ वर्तमान में राष्ट्रपति भवन की शोभा बढ़ा रहा है। भारत का पहला cloud storage platform DG box निम्नलिखित में से किसने विकसित किया है? नीति आयोग ने डीजी बॉक्स नाम से अपनी नई क्लाउड सर्विस शुरू की है, तो ऑप्शन ई हो जाएगा।
सुशासन दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को। कर्नाटक सरकार ने निम्नलिखित में से किसके लिए फ्रूट्स पोर्टल का अनावरण किया है? किसानों के लिए। हाल ही में अमर सिंह कॉलेज को यूनेस्को पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो ये जो है श्रीनगर में स्थित है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को मनाया जाता है। नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट से निम्नलिखित में से किस देश ने सम्मानित किया है? संयुक्त राज्य अमेरिका की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश के सर्वोच्च सैन्य सम्मानों से शामिल प्रतिष्ठित लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। राष्ट्रीय किसान दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? तेईस दिसंबर को। भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के मौके पर हर साल तेईस दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है, जिन्होंने अपने कार्यकाल में कृषि क्षेत्र के उत्थान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और किसानों के हित के लिए कई किसान हितैषी नीतियों का मसौदा तैयार किया। निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी एवं सबसे छोटी स्थलीय सीमा है? बांग्लादेश और अफगानिस्तान, ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश के साथ कुल चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर है और सबसे छोटी स्थलीय सीमा अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर है। निम्न में से किसे जंगल की आग कहा जाता है? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को। प्राथमिक क्षेत्र के तहत निम्नलिखित में से कौन सी मदें शामिल नहीं की जाती है? वस्त्र उद्योग। पटना संग्रहालय की सर्वाधिक चर्चित मूर्ति कौन है? दीदारगंज यक्षिणी। बिहार का कौन सा जिला सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? डालमिया नगर बंजारी। हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति सबसे अधिक है, ऑप्शन सी हो जाएगा सबसे अधिक। वह कौन सा दर्रा है जो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? नाथुला दर्रा, ऑप्शन डी हो जाएगा। नाथुला दर्रा की ऊंचाई चौदह हज़ार चार सौ पचास फीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय में हिम रेखा निम्नलिखित में से किसके बीच होती है? तैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर पूर्व में। बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? खड़गपुर पहाड़िया।
भारत के निम्नलिखित राज्यों की तटरेखा घटते क्रम में दी गई है, इनमें से कौन सा क्रम सही है? Gujarat greater than Andhra Pradesh greater than Tamil Nadu greater than Kerala. Next question, निम्नलिखित में से किस द्वीप को 10 डिग्री चैनल अलग करता है? 10 डिग्री चैनल अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है। ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है, भारत के यह किस राज्य में स्थित है? विदर्भ महाराष्ट्र राज्य का उत्तर पूर्वी प्रादेशिक क्षेत्र है, तो ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन भारत के राज्यों का उनके क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में सही क्रम है? छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल के अनुसार बारहवां राज्य कौन सा है? बिहार। राजनीति के निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन, ऑप्शन ए हो जाएगा अनुच्छेद इक्यावन। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, यह उपबंध किसमें किया गया है? मूल कर्तव्य में। भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श किसमें निहित है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व में, ऑप्शन डी हो जाएगा। भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श भाग चार के अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक में किया गया है, जिसे संविधान निर्माताओं द्वारा 1937 में आयरलैंड के संविधान से लिया गया था। निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? प्राक्कलन समिति। प्राक्कलन समिति सबसे बड़ी संसदीय समिति है। इसमें 30 सदस्य केवल लोकसभा से होते हैं। भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 368 में। भारतीय संविधान के भाग 20 के अंतर्गत अनुच्छेद 368 में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। संविधान संशोधन करने के लिए अंतिम शक्ति किसे प्रदान की गई है? संसद को। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तीन वर्गों में विभाजित किया गया है।
संविधान के मूलभूत ढांचे में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है? उच्चतम न्यायालय ने केशवानंद भारती वाद में संविधान के मूलभूत ढांचे की अवधारणा प्रतिपादित की तथा निम्नलिखित तत्वों को संविधान का मूलभूत ढांचा निर्धारित किया गया। विधि का शासन, संघवाद, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, पंथ निरपेक्षता, लोक कल्याणकारी राज्य, सामाजिक व आर्थिक न्याय की संकल्पना, ये सभी है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। सम्राट अशोक ने सुदामा गुफा को निम्नलिखित में से किसको समर्पित किया था? आजीवक को। सुदामा गुफा गया के निकट बराबर की पहाड़ियों में स्थित है। मौर्य सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष में सुदामा गुफा आजीवक भिक्षुओं को दान में दे दी। भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आपात उपबंधों की चर्चा की गई है? तीन प्रकार के। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के दुरुपयोग को रोकने के लिए किस आयोग द्वारा सिफारिशें प्रस्तुत की गई? सरकारिया आयोग के द्वारा। सीन नदी किस नगर से होकर बहती है? पेरिस से। महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे होती है? चंद्रमा से। ऑप्शन डी हो जाएगा चंद्रमा। चंद्रमा का पृथ्वी के समीप होने के कारण चंद्रमा के आकर्षक शक्ति का पृथ्वी के सागरीय जल पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। इसी से महासागरों में ऊंची जल तरंगें उत्पन्न होती है। चंद्रमा की ज्वार उत्पन्न करने की शक्ति सूर्य की तुलना में 2.17 गुना अधिक होती है। निम्नलिखित नदियों और उन शहरों का मेल मिलाइए जिनमें से जिनसे होकर ये नदियां बह रही है और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करना है। तो शहर और नदी, तो चलिए मिलान कर लेते हैं। तो पहला देखिए, रॉटरडैम शहर से राइन नदी बहती है, पेरिस से सीन नदी, बुडापेस्ट से डेन्यूब, वाशिंगटन से पोटोमैक। तो ऑप्शन जो है इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी है। दक्षिण अमेरिका में अमेजन नदी दुनिया में पानी की मात्रा का निर्वहन करने में सबसे बड़ी नदी है और दुनिया में दूसरी सबसे लंबी नदी है। अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से जो विश्व की सबसे लंबी नदी अमेजन है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? बोर्नियो द्वीप। विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है गंगा ब्रह्मपुत्र द्वारा। फिजी द्वीप अवस्थित है, तो फिजी द्वीप जो है प्रशांत महासागर में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रैंड कैनियन है, तो ग्रैंड कैनियन एक खड्ड है, एक गॉर्ज। निम्नलिखित में से किस देश में सर्वाधिक द्वीप है? तो सबसे ज़्यादा द्वीप इंडोनेशिया में है।
महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल तथा कवि विद्यापति का जन्म स्थल बिस्फी ग्राम बिहार के किस जिले में स्थित है? मधुबनी जिले में। बाबर ने सर्वप्रथम बादशाह की पदवी धारण की थी। बाबर के नाम से प्रसिद्ध जहीरुद्दीन मोहम्मद मुगल वंश का शासक था। उसका जन्म मध्य एशिया के वर्तमान उज्बेकिस्तान में हुआ था। वह भारत में मुगल वंश का संस्थापक भी है। बाबर को मुबइयान नामक पद शैली का जन्मदाता माना जाता है। 1504 ईस्वी में काबुल तथा 1507 ईस्वी में कंधार को जीतकर उसने बादशाह की उपाधि धारण की। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। मुगल शैली का बिहार में सबसे सुंदर उदाहरण जहांगीर के शासनकाल में बिहार के प्रांतपति इब्राहिम खान काकर द्वारा निर्मित शाह दौलत का मकबरा कहाँ स्थित है? मनेर में। निम्न स्थानों में किसे भारत का सिराज कहा जाता था? जौनपुर को। जौनपुर को पूर्व का सिराज कहा जाता था, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश का एक जिला है। गोलकुंडा को वर्तमान में क्या कहा जाता है? हैदराबाद। शिव के तांडव नृत्य के कितने रूप पाए जाते हैं? सात। बिहार में प्रागैतिहासिक काल के चित्र पाए गए हैं। तो प्रागैतिहासिक काल के चित्रांकन सहित कलात्मक वस्तुएं बिहार के मुंगेर, वैशाली, चंपारण, सारण जिलों में पाए गए हैं। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। निम्नलिखित शैलियों में किस नृत्य शैली का संबंध आंध्र प्रदेश से है? कुचिपुड़ी का संबंध आंध्र प्रदेश से है। अठारह सौ बहत्तर में केशव राम भट्ट द्वारा साप्ताहिक पत्रिका बिहार बंधु का प्रकाशन कहाँ से शुरू किया गया? बिहार शरीफ से। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे प्राचीन हिंदू मंदिर है? Deogarh. Option D right answer हो जाएगा। देवगढ़ का दशावतार मंदिर प्राचीन हिंद प्राचीनतम हिंदू मंदिरों में से एक है, जो कि गुप्त काल में निर्मित हुआ था। यह उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में स्थित है। गुप्त काल से ही भारत में मंदिर निर्माण की परंपरा का सूत्रपात हुआ। निम्नलिखित रागों में से वर्षा ऋतु में गाया जाने वाला राग कौन सा है? भारतीय संगीत में राग प्रकृति और वातावरण से प्रभावित होते हैं। इन रागों को समय चक्र के अनुसार गाने पर उनकी प्रभावोत्पादकता बढ़ जाती है। इसलिए प्रत्येक राग प्रकृति के अनुसार उनके गाने की ऋतुएं भी निश्चित है, जो निम्नलिखित है। वर्षा ऋतु के राग जय मल्हार, सूर मल्हार, देश एवं अन्य मल्हार। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से नवपाषाण क्रांति की मुख्य उपलब्धि थी कृषि।
निम्नलिखित में से कौन सी शास्त्रीय नृत्य कला की शैली नहीं है? भोजपुरी। भोजपुरी जो है ये एक भाषा है। संगीत नाटक अकादमी द्वारा भारत के आठवें शास्त्रीय नृत्य के तौर पर किसको मान्यता दी गई? सत्रिया नृत्य को। ऑप्शन सी हो जाएगा सत्रिया नृत्य। पटना कलम के अंतर्गत निर्मित चित्रों में सामान्यतः किस विषय का चित्रण हुआ है? बिहार का सामान्य जनजीवन। मधुबनी चित्रकला बिहार के किस क्षेत्र में लोकप्रिय है? मिथिलांचल क्षेत्र में। सेफ वाटर रिलीजर और सेफ विनिमल एल्यूमिनियम निम्न में से किससे संबंधित है? ग्रीन क्रैकर्स से संबंधित है। बिहार राज्य में 2021 तक नगर निगमों की कुल संख्या है। बिहार राज्य में 2021 तक नगर निगमों की कुल संख्या 19 है, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म की महायान शाखा का ग्रंथ प्रज्ञा पारमिता को किस शैली की चित्रकला के चित्रों के आधार पर बनाया गया है? पाल चित्रकला के आधार पर। आकाश नीला लगता है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि लघु तरंगें दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती है। आंतों के रोगों के निदान में निम्न किरणों का उपयोग किया जाता है। एक्स किरण का। 100 वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा, बिजली का खर्च एक यूनिट होगा, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में है 100 डिग्री फ़ारेनहाइट। बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है? वाट के मापन पर। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता, तो यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प की क्षमता बढ़ेगी, और यदि हवा का तापमान कम होगा तो उसकी जलवाष्प ग्रहण की क्षमता भी कम होगी। यह महासागरों के ऊपर सबसे अधिक तथा महाद्वीपों के ऊपर सबसे कम होती है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। फ्यूज का सिद्धांत है, फ्यूज का सिद्धांत विद्युत का उष्मीय प्रभाव है। सिरका निम्न में से किस एक का जलीय घोल है? एसिटिक अम्ल का। नींबू खट्टा किस कारण से होता है? साइट्रिक अम्ल के कारण, ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होती है द्रवित पेट्रोलियम गैस रसोई गैस के रूप में अधिक जाना जाता है। यह कई हाइड्रोकार्बन गैसों का मिश्रण है। इसमें मुख्यतः इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? ब्यूटेन एक उच्च ज्वलनशील, रंगहीन और आसानी से द्रवावस्था में आ जाने वाली गैस है जिसका उपयोग सिगरेट लाइटर में किया जाता है। तो ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा। घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं, क्यों? क्योंकि ये एलपीजी सिलेंडरों में गैस की मात्रा को प्रदर्शित नहीं कर सकते। सभी जीव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व है कार्बन, ऑप्शन सी हो जाएगा कार्बन। सभी जैविक पदार्थ कार्बन यौगिक से बने होते हैं। कार्बन यौगिकों में कार्बन अनिवार्य रूप से पाया जाता है। हरिपुरा, जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 ईस्वी में अधिवेशन हुआ था, कहाँ स्थित है? गुजरात में। हरिपुरा गुजरात में है, जहां 19 फरवरी 1938 ईस्वी को कांग्रेस का चौवनवां अधिवेशन हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी को गिरफ्तार किए जाने पर आंदोलन के नेता का स्थान किसने ग्रहण किया? अब्बास तैयब जी। बारडोली सत्याग्रह के दौरान बम्बई प्रेसिडेंसी का गवर्नर कौन था? लेस्ली विल्सन, ऑप्शन सी हो जाएगा लेस्ली विल्सन। बारडोली सत्याग्रह के दौरान बम्बई प्रेसिडेंसी का गवर्नर लेस्ली विल्सन था। बारडोली सत्याग्रह गुजरात के बारडोली तालुका में 1928 में हुआ था और सरदार पटेल इस आंदोलन के मुखिया थे। यह एक डूबते हुए बैंक पर अग्रिम तिथि का चेक है। क्रिप्स प्रस्ताव के संदर्भ में यह कथन किसका है? तो ये कथन महात्मा गांधी का है। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के संदर्भ में विद्युत वाहिनी नामक सैन्य संगठन निम्नलिखित में से किससे संबद्ध था? ताम्रलिप्ति जातीय सरकार से। अंडमान निकोबार द्वीप में किस वायसराय की हत्या हुई थी? लॉर्ड मेयो की। लॉर्ड मेयो ने सर जॉन लॉरेंस की नीति का समर्थन किया। अंडमान में एक अफगान पठान द्वारा अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज पारित किया गया का अध्यक्ष कौन था? जवाहरलाल नेहरू। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में प्रस्ताव पारित कर भारत के लिए पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। नेहरू ने कहा था, हमारा लक्ष्य सिर्फ स्वाधीनता प्राप्त करना है।
इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसने किया था? मोहन सिंह ने। ऑप्शन बी हो जाएगा मोहन सिंह। मार्च 1942 में मोहन सिंह के नेतृत्व में इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किया गया, जिसमें जापान के मलय अभियान के तहत पराजित ब्रिटिश सेना के भारतीय सैनिकों को शामिल किया गया था। निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के आंदोलनों को राजनीतिक फिरौती कहा था? लॉर्ड लिनलिथगो ने। भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नलिखित में से किसने कांग्रेस रेडियो का प्रसारण किया था? उषा मेहता ने। किसने रानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी घोषित किया था? लॉर्ड लिटन। ऑप्शन सी हो जाएगा लॉर्ड लिटन। अठारह ईस्वी के विद्रोह के बाद भारत में स्थितियां तेजी से बदली। लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 ईस्वी तक भारत का वायसराय था। इसके शासनकाल में दिल्ली में भव्य दरबार का आयोजन किया गया, जिसमें महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी घोषित किया गया। इस घोषणा से भारतीय रियासतें ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत चली गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली अंग्रेजी फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी? सूरत में। 1608 ईस्वी में अंग्रेज व्यापारियों ने सूरत में अपना पहला कारखाना लगवाया। व्यापारिक दृष्टि से सूरत सत्रहवीं शताब्दी का प्रमुख केंद्र था। सूती वस्त्र का व्यापार सूरत से प्रमुख रूप से होता था। भारत ने किस देश को गतिशीलता समाधान प्रदान करने के लिए 10 ब्रॉड गेज रेलवे इंजनों को सौंपा है? भारत ने 10 ब्रॉड गेज रेलवे इंजनों को बांग्लादेश को सौंप दिया है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। The Indian way strategy for an uncertain world पुस्तक के लेखक कौन है? एस जयशंकर। उस संगठन का नाम बताइए जिसने देश के इनोवेटर्स और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए डेयर टू ड्रीम 2.0 प्रतियोगिता शुरू की है। देश के नव परिवर्तनकर्ताओं और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा एक नवाचार प्रतियोगिता डेयर टू ड्रीम 2.0 शुरू की गई है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य महिलाओं को ऋण देने में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की सूची में सबसे ऊपर है? तमिलनाडु। बिहार के सबसे प्रमुख क्षेत्रीय पर्व छठ पूजा में किस देवता की पूजा की जाती है? सूर्य की। बिहार के किस जिले में सौराठ मेला आयोजित किया जाता है? मधुबनी जिला में। बांका जिले के मंदार पर्वत के नीचे किस मेले का आयोजन किया जाता है? बौंसी मेला।
खुदाबख्श लाइब्रेरी किस शहर में स्थित है? पटना में। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पटना। किस देश ने जी सेवन समूह का विस्तार जी सेवन प्लस फोर के रूप में प्रस्तावित किया है, जिसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया और रूस शामिल है? संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम ने जी सेवन ग्रुपिंग के विस्तार का प्रस्ताव दिया है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका ने जी सेवन प्लस फोर का प्रस्ताव दिया है, जिसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया और रूस शामिल है। यूनाइटेड किंगडम एक जी सेवन प्लस थ्री चाहता है। इसे दस डेमोक्रेसी डी टेन कहा जाता है, जो रूस को बाहर करता है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। रसी राशि कुलिया नदी निम्नलिखित में से किस राज्य में है? ओडिशा में। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? 11 मई को। मई 2021 पुडुचेरी के नए मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन बने हैं? एन रंगास्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2021 में तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन बने हैं? एम के स्टालिन। विश्व प्रसिद्ध हरिहर पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? सोनपुर में। उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? गोपाल ने। ऑप्शन डी हो जाएगा गोपाल। नचारी राग का सृजन बिहार में किसने किया था? महाकवि विद्यापति ने। महाराजा नवल किशोर सिंह ने किस राग की रचना की थी? फाग। ऑप्शन डी हो जाए, ऑप्शन ए हो जाएगा फाग। बिहार में फाग राग की रचना महाराजा नवल किशोर सिंह ने की थी। निम्नलिखित में से कौन सा नाम पटना का नहीं रहा? पालनपुर, कुसुमपुर, पुष्पुरी, आजिमाबाद, ये सब पटना का नाम रहा है, लेकिन पालनपुर पटना का नाम नहीं रहा है। लौंडा नृत्य बिहार के किस जिले में अधिक प्रचलित है? भोजपुर जिले में। अरब वर्ल्ड नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय निम्नलिखित में से कौन बनी है? डॉक्टर तोहेरा कुतुबुद्दीन। वर्ष 2021 में नेपाल के प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से कौन बने हैं? KP Sharma Oli. Option B हो जाएगा केपी शर्मा ओली। मलेरकोटला को निम्नलिखित में से किस राज्य का तेईसवां जिला घोषित किया है? पंजाब राज्य का। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए कोच निम्नलिखित में से कौन बने हैं? रमेश पोवार।
बिहार राज्य भाषा विभाग द्वारा भिखारी ठाकुर स्मृति पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रदान किया जाता है? रंगमंच एवं लोक कला के क्षेत्र में। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? 12 मई को। ऑप्शन ए हो जाएगा 12 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर घर जल वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश निम्नलिखित में से कौन बना है? पुडुचेरी। निम्नलिखित में से कौन सा बिहार के पारिवारिक उत्सवों से जुड़ा एक लोकनाट्य है? डोमकच। मंगल ग्रह पर मार्स रोवर उतारने वाला दूसरा देश निम्नलिखित में से कौन बन गया है? चीन। चीन ने 15 मई 2021 को लाल ग्रह पर अपना पहला मार्स रोवर जूरोंग उतारने की उपलब्धि सफलतापूर्वक हासिल की है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। छठा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? 17 से 23 मई को। बिहार का क्षेत्रफल कितना है? तो बिहार का क्षेत्रफल चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी बिहार में गंगा के उत्तरी मैदान में पाई जाती है? बाल सुंदरी मिट्टी। धन्वंतरी भारत में किस शासक के नवरत्नों में से एक थे जिनके जन्मोत्सव के रूप में धनतेरस मनाया जाता है? चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक। इसके बाद देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, उसमें आपको ये सॉल्यूशन के साथ मिलेगा। वैसे अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लेकर के या वीडियो को पॉज करके आराम से सॉल्व कीजिए। नीचे में राइट आंसर दिया गया है तो आप मिला लीजिएगा। तो आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। प्रशीतन खाद्य परिरक्षण में मदद करता है, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की दर को कम कर। निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान की कौन सी प्रशाखा यकृत के उपचार और अध्ययन से संबंधित है? हेपेटोलॉजी। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। हेपेटोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें यकृत, पित्ताशय की थैली, पित्त के पेड़ और अग्न्याशय के साथ साथ उनके विकारों के प्रबंधन का अध्ययन किया जाता है। शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण द्वारा किया जाता है? एंडोस्कोप के द्वारा। बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में भाग लिया था। फणींद्रनाथ घोष। ऑप्शन ए हो जाएगा फणींद्रनाथ घोष। वर्ष 1866 से 86 के नील खेतिहरों के बिहार में हुए विद्रोह के क्षेत्र कौन से थे? चंपारण एवं मुजफ्फरपुर। बिहार में जल जीवन हरियाली मिशन किस वर्ष शुरू किया गया था? 2019 में।
स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन द्वारा शुरू की गई डॉल्फिन आधारित पारिस्थितिक पर्यटन की सूची में बिहार से निम्नलिखित में से कौन सा स्थान शामिल है? कहलगांव। अगला क्वेश्चन, ये भी मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है तो आप इसको आराम से सॉल्व कीजिए। टोक्यो ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले पहले ट्रांसजेंडर एथलीट निम्नलिखित में से कौन बना है? Laurel Hubbard. Next question, Bihar में दक्षिणी गंगा के मैदान में निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी पाई जाती है? करेल कैवाल, ऑप्शन बी हो जाएगा। करेल कैवाल तथा बलथर मिट्टी बिहार में दक्षिणी गंगा के मैदान में पाई जाती है। 15 अगस्त 2021 को स्वतंत्रता दिवस समारोह के विशेष अतिथि निम्नलिखित में से कौन होंगे? भारतीय ओलंपिक दल, ऑप्शन सी हो जाएगा भारतीय ओलंपिक दल। टोक्यो ओलंपिक 2021 का आयोजन कब से कब तक किया गया? 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 तक। टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत को पहला पदक निम्नलिखित में से किसने दिलवाया था? मीराबाई चानू ने, ऑप्शन ए हो जाएगा मीराबाई चानू। तो दोस्तों आज के वीडियो में खान सर का सेट सेवन कंप्लीट हो गया। सेट सिक्स तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इसमें अगर कोई क्वेश्चन गलत लगता है या कोई क्वेश्चन का आंसर मेरे से रॉन्ग हो गया है, गलत हो गया है, तो आप उसका राइट आंसर जो है कमेंट करके बताइए। ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताइए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट में लिखकर बताइए, मैं कोशिश करूंगा जल्दी रिप्लाई करने का। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Practice Set एट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।